सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। आपके पास जो कुछ भी है उसे बढ़ा चढ़ाकर मत बताइए और ना ही दूसरों से ईर्ष्या कीजिए। जो दूसरों से ईर्ष्या करता है उसे मन की शांति नहीं मिलती। सुख व्यक्ति के अहंकार और दुख व्यक्ति के धैर्य की परीक्षा लेता है। बदला लेकर आप सिर्फ एक बार खुश होते हैं, लेकिन माफ करके आप पूरा जीवन खुश रहते हैं। Aaj Ka Panchang चौबीस सितंबर दो हज़ार तेईस दिन रविवार, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि सुबह दस बजकर तेईस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत दशमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। पूर्वाषाढ़ा नामक नक्षत्र दोपहर एक बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत उत्तराषाढ़ा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय शाम चार बजकर चालीस मिनट से छह बजकर दस मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा धनु राशि पर शाम सात बजकर अठारह मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत मकर राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य कन्या राशि पर रहेंगे। मेष राशि चौबीस सितंबर दो हज़ार तेईस दिन रविवार। आज कर्म में आपका विश्वास और पक्का हो जाएगा। आप यह मान लेंगे कि कर्मों का फल अवश्य मिलता है। आप दूसरों की तारीफ समझते हैं। आप सबसे आगे चलते हुए अपने व्यक्तित्व की उदारता को भी नोट करेंगे। कोई आपसे मदद मांगेगा। प्रियजनों के साथ छोटी मोटी यात्रा कर सकती हैं। जो आपके ऊपर निर्भर है, जैसे बच्चे या पालतू जानवर, उनका ध्यान रखें। जुए और कर्जे से बचें। ये समस्याएं आपको परेशान कर सकती है। जिम्मेदारियों के साथ समय बिताएं। काम में आपका अधिक समय व्यतीत होगा, किंतु अपनी मेहनत से आप जल्द ही प्रतिस्पर्धा से बाहर निकल जाएंगे। आज के दिन आप अपने सभी विचाराधीन काम पूरा करेंगे। इसी कारण अपने सहकर्मियों का ध्यान आकर्षित करेंगे। आपका भविष्य बहुत रोशन है। अवसर और भाग्य दोनों आपकी ही तरफ है। परिश्रम करें और विजय हासिल करें। बड़े सपने देखने वालों के सभी सपने हमेशा पूरे होते हैं। आपकी इच्छा शक्ति को प्रोत्साहन मिलेगा, क्योंकि आप बहुत पेचीदा हालात से निकलने में कामयाब रहेंगे। भावुक फैसला लेते वक्त अपनी तार्किकता ना छोड़ें। संदिग्ध आर्थिक लेन देन में फंसने से सावधान रहें। आज आप में धैर्य की कमी रहेगी, इसीलिए संयम बरतें, क्योंकि आपकी आसपास के लोगों को क्योंकि आप आसपास के लोगों को दुखी कर सकते हैं। कोई आपको प्यार से दूर नहीं कर सकता। अगर आपके पास हालात से उभरने के लिए दृढ़ संकल्प इच्छा अगर आपके पास हालात से उभरने के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति है तो कुछ भी असंभव नहीं है।
आपका जीवन साथी आज ऊर्जा और प्रेम से भरपूर है। आज के दिन थोड़ा उबाऊ रह सकता है, इसलिए कोई रचनात्मक कार्य करके दिन को रोचक बना सकती हैं। आज आप अपनी योग्यता व प्रतिभा द्वारा किसी विशेष परिस्थिति का सामना करने में सक्षम रहेंगे। स्वयं का विकास करने के लिए समय अनुकूल स्वयं का विकास करने के लिए समय अनुसार अपने स्वभाव में थोड़ा स्वार्थीपन होना भी जरूरी है। विद्यार्थियों का पठन पाठन में उचित समय व्यतीत होगा। आर्थिक स्थिति पर ध्यान दें। हर काम में स्थिरता प्राप्त करने के लिए मेहनत के साथ लगना भी जरूरी है। व्यक्तिगत जीवन के लिए जो बातें महत्वपूर्ण हैं उनसे संबंधित आलस ना करें। काम से जुड़ी समस्या सुलझ सकती है, लेकिन आपको अपनी तरफ से डेडिकेशन दिखाना होगा। करियर संबंधित बदलाव के लिए खुद को तैयार रखें। रिलेशनशिप से जुड़ी बातों में बदलाव देखने के लिए खुद को बदलने की आवश्यकता है। सेहत में सुधार करने के लिए जीवन शैली को बदलना भी होगा। कुछ समय से चली आ रही कोई चिंता दूर होगी। अपने संपर्क क्षेत्रों को मजबूत करने पर ध्यान दें। जीवन के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण आपकी सोच और आत्मविश्वास को मजबूत करेगा। कहीं भी बात करते समय नकारात्मक शब्दों का प्रयोग ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों और रिश्तेदारों के संपर्क में रहें, आपको एक अनुभव मिलेंगे। किसी बड़े व्यक्ति का मार्गदर्शन और सलाह आपके लिए मददगार रहेगा। किसी बड़े व्यक्ति या मार्गदर्शन की सलाह आपके लिए मददगार होगी। संपत्ति संबंधित विवाद किसी के हस्तक्षेप से सुलझ सकते हैं। लापरवाही ना करें या जल्दबाजी में निर्णय ना लें। आपकी गरिमा प्रभावित हो सकती है। व्यापार में मेहनत अधिक रहेगी। सावधानियां। दिन भर भागा दौड़ी की स्थिति रहेगी। कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों में व्यतीत करने से मानसिक सुकून मिलेगा। आर्थिक मामलों में बजट का खास ध्यान रखें। उधार लेने की स्थिति से बचें। किसी से भी मदद कर किसी की भी मदद करने से पहले अपनी सामर्थ्य का ध्यान जरूर रखें। बात करते हैं लव लाइफ की। आपको अपने लव लाइफ के बारे में कुछ कठोर फैसले लेने पड़ सकते हैं। हालांकि आप दिल से ऐसा नहीं करना चाहते, लेकिन तब भी यह समय ऐसा करने के लिए सबसे अच्छा है। इस बात का फैसला केवल आपके हाथ में है कि आप पिछली बातों से अपनी संकल्प शक्ति को मजबूत होने देंगे या उसके कारण अपने आत्मविश्वास को कमजोर पड़ने देंगे। आप जिस तरीके से अपनी पिछले समय को समझ पिछले समय को समझेंगे, उससे काफी हद तक आपका फैसला प्रभावित होगा। आज का दिन चिंता भरा रहेगा, जहां आपको अपने प्रयासों व मेहनत का मनचाहा परिणाम नहीं मिलेगा, लेकिन उदास न हो और कोशिश जारी रखें। प्यार में आई बाधाओं को आप अपनी रचनात्मकता और सकारात्मकता से दूर कर लेंगे। विवाद या दुर्घटना की भी संभावना है। काफी समय से बचा हुआ काम आज आप पूरा कर लेंगे। इससे आपके सहकर्मी भी आपकी तारीफ करेंगे। इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और आपको संतुष्टि मिलेगी। अपने साथी को कुछ समय दें और अपनी भावनाओं को साफ साफ व्यक्त करें। बात करते हैं करियर की। व्यवसाय में लाभ बढ़ाने और अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए प्रयास करें। आज के दिन अपनी मेहनत के सही परिणाम पाने के लिए कौशल प्रशिक्षण भी आपकी कुशलता में विस्तार कर सकता है। पालतू जानवर और किराएदारों की परेशानी के साथ साथ खुद की समस्याओं पर भी ध्यान दें। लंबे समय से अटके हुए काम आज पूरे होने की कगार पर है, जिससे आपको खाली समय मिलेगा। मौके का सही उपयोग करके अपनी करियर में चार चांद लगाएंगे। आप अपनी आसपास के लोगों के ध्यान आकर्षित करें और सब कुछ उस चीज के प्रति समर्पित कर दें जिसे जीवन कहा जाता है। यह आपके व्यवसाय की खिलने के लिए एक शुष्क मौसम है, इसलिए अभी आप अपनी व्यक्तित्व को संवारने का प्रयत्न कर सकते हैं। आप एक सक्रिय व्यक्ति हैं और अपनी अच्छी ग्राहक सेवा असंख्य बार आपके ग्राहकों के वापस आने के लिए प्रेरित करेगी। आपके व्यय अनियंत्रण आपके व्यय नियंत्रण में है, लेकिन आप हमेशा से खर्चों का निर्वहन करते हैं। बिजनेस में आपको मेहनत के अच्छे नतीजे हासिल होंगे, लेकिन आपकी कार्य योजना लेकिन आपकी कोई खास योजना लीक हो सकती है, इसीलिए कर्मचारियों की गतिविधियों तथा क्रियाकलापों को नजरअंदाज ना करें। नौकरी पेशा लोग ध्यान रखें, लापरवाही से उपलब्धि खो सकती हैं। बात करती हैं सेहत की। आप एक ही साथ कई चीजों के बारे में चिंतित हैं, लेकिन इससे आपका तनाव भी बढ़ रहा है। धरती पर नंगे पैर चलने की कोशिश करें, इससे आपके शारीरिक और दिमाग दोनों को ही ताजगी मिलेगी। आपकी आंखों में दर्द की समस्या हो सकती है, इसीलिए आंखों को अच्छी प्रकार धोएं और ज्यादातर समय सोने की कोशिश करें। आज का उपाय, आज आप गरीबों को तांबे से बनी वस्तुओं का दान करें, आज शुभ रहेगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।